ओवरियन सिस्ट होना, ओवरी में सिस्ट होने के कई कारण हो सकते हैं। आ, अगर हार्मोन बैलेंस नहीं है, एस्ट्रोजन हार्मोन हो या प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन हो, ये सब हार्मोन अगर बैलेंस नहीं है तो इस वजह से कई बार ओवरी में सिस्ट हो जाती है, पीसीओडी की प्रॉब्लम हो जाती है। अंडे जो होते हैं वो सही से फूटते नहीं हैं, वो फूटने के बजाय सिस्ट का रूप ले लेते हैं। तो इस वजह से आप कई बार प्रेग्नेंट नहीं हो पाती हैं क्योंकि एक सही से रिलीज़ नहीं होता है। तो इन कई कारणों की वजह से आपको ओवरी में सिस्ट की समस्या हो सकती है। अगर आपका वेट बहुत ज़्यादा है या आप खान पान पे ध्यान नहीं देती हैं, अच्छा खाना नहीं खाती हैं, आप जो फास्ट फूड है, तली भुनी चीज़ें, ये चीज़ें ज़्यादा खाती हैं, तो इन सभी चीज़ों की वजह से भी हो सकता है। अगर आप एक्सरसाइज नहीं करती हैं तो इन चीज़ों से भी हो सकता है। तो अब ओवरी में सिस्ट को सही करने के लिए आपको क्या करना है, तो उसके लिए आपको किसी अच्छे ब्रांड का आंवला पाउडर लेना है। तो आपको आधा चम्मच आंवला पाउडर में एक चम्मच शहद आपको मिक्स करना है। इसको अच्छे से फेंट लीजिए, खूब अच्छे से इसका पेस्ट बना लीजिए और इसी पेस्ट को आपको सुबह खाली पेट खा लेना है। और इसको खाने के पंद्रह मिनट बाद आपको एक गिलास गुनगुना पानी पी लेना है। आपको डेली इसी तरह से लगभग दो से तीन महीने तक करना है। इससे आपकी और भी बहुत सारी समस्याएं सही हो जाएंगी। और इसको आपको करना है। और इसके अलावा आप आधे भगोने पानी में एक चम्मच फिटकरी डाल दीजिए, उसको बॉईल कर लीजिए और फिर वो इतना गर्म रहे कि आप सह सकें। फिर उसी पानी से अपने आप पेट के नीचे वाले हिस्से की सेकाई करिए, इससे भी सिस्ट बहुत जल्दी गलने लगती है। और इसी के साथ साथ आपको दिन भर में दो से तीन बार आधा ग्लास पानी में आप आधा नींबू आप डाल लीजिए और इसको पी लीजिए। आपको दिन भर में इस तरह से दो से तीन बार करना है, इससे भी सिस्ट बहुत जल्दी गलती है। तो ये जो भी दो तीन चीज़ें मैंने बताई हैं इसको आप लगातार करेंगी तो आपकी सिस्ट भी बहुत जल्दी गल जाएगी और आपको इससे और भी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट होंगे, जैसे कि आपके बाल बहुत अच्छे हो जाएंगे, आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाएगी क्योंकि विटामिन सी बहुत ही अच्छी चीज़ होती है और साथ में हनी भी है, गुनगुना पानी भी है, जो आपकी ऑल ओवर बॉडी को बहुत अच्छा बनाने में मदद करेगा।